पर पहले ही खा खा रहे हैं था कि ग्रहन में ने खाने का मौका ने बिले हैं तो गाइस वैसे तो आज है कार्तिक पर्णीमा ऐसी की वज़े से मैंने अज लगवग 2-3 घंटे पूझे किये हैं देख रहे हो टीका भी मैंने लगाया है और भाया तो नेट नहीं चल रहा है तो खिड़की पर फोन रखके चला रहे हैं उनका यह है और वैसे मुमी जी तो आज बहुत जाधा ही टेस्टी खाना बनाई हैं ज़िए आपको दिखाते हैं क्या बनाई है काफी ज्यादा टेस्टी आज खाना है तो वैसे भी मुझे काफी तीज भूख लगे ही थी और यहां पर हमारा कह सकते हैं ब्रेकफास्ट तो रेडी हो चुका है तो यहां तो मैं नहीं आ रहा था गाई जिनों ने मुझे बुलाया कि टीवी देखते देखते खाएंगे तो ठीक है और साथ में खीर भी है गाईस क्योंकि आज तो है पोड़ नीमा पोड़ नीमा के दिन हमें यह साइदा हो जाता है कि काफी टेस्टी खाना खाने को मिलत है अच्छा रही है तो गाईस हमारा खाना पीना हो चुका है अभी छट पे जा रहे है क्योंकि काफी ज्यादा लीचे ठंड लग रही है ऐसे भी मैंने हाफटी शट पहन रहे हैं तो काफी ठंड हो पर चलते हैं भाईया तो ऐसे कब से छट पे ही बैठे लगवग एक दो सब्सक्राइब लग रहे हैं चूब काफी मस्त लग रही है और भाईया तो इस रूम में सो रहे हैं अभी देख सकते हो यहां ही पर यह सो गए हैं सोते भी तुमार सोते दूपने वहा तो और ठंड हैं लग रहे हैं तो पास तस मिनट मम्मी के साथ तो ही पर बैठता हूं जनरली गाइस पता नहीं यह क्या हो रहा है आज भी सोलर एकलिप्स लग रहा है यानि आज भी शूर्य अगरहन है पता नहीं इतना क्या है मौन जी को सन के वीच रहाने का सो वैसे तो अभी मुझे मम्मी जी ने बोला है कि तुलसी के पते हर एक खाने के चीज़ों में डाल दो क्योंकि मम्मी हमेशा ऐसे हैं करते हैं और करना बीचे यह पता नहीं यह कुछ उपाई होते है आज सोलर एकलिप्स के देख रहे हो गाइस उसी दिन की तरह मम्मी जी अ सब्सक्राइब कर लेता हूं जड़ी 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 मेरा काम हो चुक है अब मुमी जी खा कहना मालते हैं जड़ते हैं सारे मोटे रिल्स में आज मुझे तो अब भी हर एक चीज में टालना पड़ेगा अमी जी का कहना है तो देखो मैंने आटे में मुझा लगया हारा करें दे बंग के टालना पड़े यहां सब्सक्राइब की आचा हां में भी आज मैं तो दिया नहीं दिखा सकता जस्ट बिकॉज अफ सूरे ग्रेहन अब से साइकल बाहर ही लेकर गया हुए है अभी आ रहे हैं देख लो इन है हमेशा यहां एक्सेडेंट होते ही रहती है इस रोड पे और अभी वही हुआ है तो मैं तो घर के अंदर जादा हूँ क्योंकि यहां तो मुझे लगता है कि लोगों कहीं गलती रहते हैं जैसे कि वह स्प्लेंडर हो बट समझाना तो पड़ेगा हुए कि सुगाई जभी तो चंद ग्रहन खतम हो गया है और यहां पर प्रिंस आया पूजा पाट करने यहां पर भगवान जी का कि वहां तो झाल, झाल, झाल